तो आप देखिए उम्मीद का एक्सप्रस भी है क्योंकि आसपास के जितनी भी तमाम शेयर जुड़े हैं वहाँ पर कहिना के इसको लेकर उम्मीद बहुत है हमारे सहीयोगी भी ग्राउंड सीरो से हमारे साथ जुड़ चुके हैं सचन दूबे हमारे साथ जुड़ चुके हैं जालाओन में मौजूद हैं उनसे भी बात करेंगे उनसे बात करेंगे और सीधा रुख कर लेते हैं सचन का सचन आप किस तरीके की तस्वीर वहाँ पर क्योंकि अब से कुछ देर पहले कुछ देर बाद प्रदानमंति नरेंद्र मोदी भी वहाँ पर पहुचेंगे सुरक्षा वैवस्ता तो चाक्चापन दोगी लेकिन एक्सप्रस वे कैसा देख रहा है बिल्कुल रोहित आपको बता दे कि देखिए फराटे भादने के लिए बुलंच और एक्सप्रस वे है यही वो एक्सप्रस वे है जो तयार है और आज पीम नरेंद्र मोदी इसी का उद्गातन करने के लिए वो पहुचने वाले हैं बड़ी बात आप यहां पर यह देखिए कि 296 किलोमितर लंबी चोई यह बुंदेल खन एक्सप्रस वे है और इसी की तयारी कूली कर लगतार तमाम जो दिकारी हैं तमाम जो आसपास के लोग हैं वो लगतार लगे हुए हैं पूरी कोशुश यह की जा रही है कि पीम नरेंद्र मोदी के आने से पहले यह जो तमाम तयारियां है वो अंतिम रूप में जो लगतार चल रही हैं वो खत्म हो जाएं क्योंकि कल बारिश जो है वो बहुत ज़दा हुई है और सौगार देने के लिए पीम नरेंद्र मोदी आज आपर पहुशने वाले हैं लंबी जो गाडिया है वो यहाँ पर तीस रफ्तार से भागेंगी और 296 किलोमितर की यह लंबी एक्सप्रेस पे अब तयार हो चुकी है जिसका उद्गादन करने के लिए पीम नरेंद्र मोदी भी करेंगे देखे रोई तमाम जो पूरी कोश्च थी इस सरकार की यही कोशिश थी की तीन साल के अंदर यह जो हाइवे यह जो एक्सप्रेस पे है इसको बना कर तयार करना है जो निरधारित समय था उससे लगपक 5-6 महीने पहले ही यह जो बुंदेल खंड एक्सप्रेस यह बनकर तैयार हो चुका है मेंन मोटिव के अगर हम बात करें मेंन एम की बात करें तो यह ख़ाए गया तमाम अधिकारों के तरफ से सरकार की तरफ से कि इस बुंदेल खंड एक्सप्रेस की वज़ग्रस से ही जो पलायन की समस्या थी जो रोजगार की समस्या थी जो प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी आपे पहुंच रहाँ बने रहेगा हमारे साथ लोटूंगे आपके पास एक बड़ी खबर जो मिल रही है